इतने समय जेल में रहने के बाद सुमन जी को जेल से रिहा तो कर दिया गया, परंतु टिहरी आने पर फिर इन पर प्रतिबंध लगा दिया गया। तब सुमन जी ने कहा, मैं अपने शरीर के कण कण को नष्ट हो जाने दूंगा, लेकिन टिहरी के नागरिक अधिकारों को शासन के पंजे से कुचलने नहीं दूंगा। सुमन जी फिर टिहरी में प्रवेश करना चाहते थे, परंतु उन्हें गिरफ्तार करके 30 दिसंबर 1943 को टिहरी कारागार वार्ड नंबर 8 में डाल दिया गया। सुमन जी को बहुत यातनाएं दी जाने लगी और माफी मांगने को कहा गया, परंतु सुमन जी ने कहा, मुझे तुम तोड़ सकते हो लेकिन मोड़ नहीं सकते। माफी ना मांगने पर अदालत ने टिहरी राज्य दंड संहिता की धारा 124 ए के तहत सुमन जी पर राजद्रोह का मुकदमा चलाया और राजा के खिलाफ घृणा, द्वेष, विद्रोह फैलाने का आरोप लगाया और साथ ही साथ दो साल की सजा और 200 रुपए का जुर्माना भी लगाया गया। प्रजामंडल की गतिविधियों को गैर कानूनी बताकर उस पर प्रतिबंध भी लगा दिया गया और किसी भी सरकारी वकील को इनकी पैरवी करने की अनुमति नहीं दी गई। अपनी पैरवी खुद करते हुए उन्होंने कहा, मैं अपने भारत देश के लिए पूर्ण स्वाधीनता में विश्वास रखता हूँ। वहीं टिहरी राज्य में मेरा और प्रजामंडल का उद्देश्य वैद्य और शांतिपूर्ण उपायों से महाराज की छत्र छाया में उत्तरदायी शासन प्राप्त करना और राज्य में सामाजिक, आर्थिक और सब प्रकार की उन्नति करना है। हाँ, मैंने रियासत में हो रहे अत्याचारों के विरुद्ध आवाज उठाई है, परंतु मैं इसे प्रजा का जन्म सिद्ध अधिकार समझता हूँ। अपने ऊपर लगाए गए आरोपों के बारे में उन्होंने कहा, सत्य और अहिंसा के सिद्धांत पर विश्वास होने के कारण मैं किसी के प्रति घृणा, द्वेष या विद्रोह का भाव नहीं रखता। 29 फरवरी 1944 को सुमन जी ने अपनी तीन मांगे राजा के पास भेजी। पहला, प्रजामंडल को मान्यता दी जाए व टिहरी रियासत में स्वतंत्र रूप से कार्य करने की आजादी दी जाए। दूसरा, मुझे जेल से पत्राचार करने की स्वतंत्रता दी जाए। तीसरा, मेरे विरुद्ध झूठे मुकदमों की अपील राजा स्वयं सुने। यह मांगे राजा के पास भेजी गईं और साथ में कहा गया, यदि पंद्रह दिन में मांगों का उत्तर नहीं दिया गया तो वह आमरण अनशन करेंगे। इंतजार करते करते समय बीतता गया, परंतु जब कोई जवाब नहीं आया तो 3 मई 1944 को सुमन जी ने अपना ऐतिहासिक अनशन प्रारंभ कर दिया। जहां एक तरफ आक्रोश बढ़ता गया, वहीं दूसरी ओर प्रशासन सुमन जी से माफी मांगने पर दबाव देते हुए अत्याचार करता रहा। सुमन जी को आठ फुट लंबे और छह फुट चौड़े कैद खाने में रखा गया। कमरे के ऊपरी भाग में एक वर्ग फुट आकार का रोशनदान था जो सुबह शाम का एहसास कराता था। उन्हें एक कंबल जिसमें न जाने कितने छेद थे दिया गया। कभी-कभी तो यातनाएं देने के लिए कंबल को गीला कर दिया जाता था। एक कटोरा, एक पानी का गिलास, कोठरी में एक कोने में मल मूत्र विसर्जन के लिए एक चौड़ा बर्तन रखा गया, जिसे शाम के वक्त सफाई वाला साफ करता था। दोपहर 12 बजे और शाम 6 बजे खाना मिलता था, जिससे वक्त का पता चलता था। अनशन के चलते स्थिति गंभीर होती जा रही थी। राजा से पत्र व्यवहार किया गया, जो उस समय टिहरी से बाहर थे। प्रशासन सुमन जी से यही कहता रहा, यदि तुम राजा से माफी मांग लेते हो तो तुम्हें राजा के जन्म दिवस 4 अगस्त 1944 को रिहा कर दिया जाएगा। परंतु सुमन जी ने कहा, क्या मैंने अपनी रिहाई के लिए यह कदम उठाया है? अगर प्रजामंडल को वैधता दिए बिना मुझे रिहा किया गया तो मैं फिर भी अपना अनशन जारी रखूंगा। जेल प्रशासन ने अत्याचार की सारी सीमाएं लांघते हुए 35 सेर की बेड़ियों से जकड़े सुमन जी पर बेतों और डंडों से शर्मनाक अत्याचार और बढ़ा दिए तथा कड़कती ठंड की रातों में सीमेंट के फर्श पर उन्हें नंगा लिटाकर बर्फ की सिल्ली शरीर पर रख दी। 28वें दिन मजिस्ट्रेट एवं डॉक्टर द्वारा जबरन दूध पिलाने का असफल प्रयास किया जाता है। 48वें दिन स्वास्थ्य मंत्री एवं डॉक्टर बेलीराम एक बार फिर सुमन जी का अनशन तोड़ने को पहुंचते हैं, पर उन्हें कोई सफलता नहीं मिलती। उसके बाद सुमन जी को निमोनिया हो जाता है और जानबूझकर उन्हें कुनैन का इंजेक्शन लगा दिया जाता है। कुनैन का इंजेक्शन मलेरिया के रोगी को लगाया जाता है। इससे सुमन जी की तबीयत और बिगड़ जाती है और 20 जुलाई 1944 को उन्हें बेहोशी आनी शुरू हो जाती है। 25 जुलाई की सुबह सुमन जी गीता एवं गंगा जल की मांग करते हैं, परंतु वह भी पूर्ण नहीं की जाती। दोपहर लगभग 3 बजे वह नहाने का अनुरोध करते हैं, परंतु जेल कर्मचारी गोदाम में राशन लेने चला जाता है। जब लौटकर आता है तब तक सुमन जी लगभग चार साढ़े चार के बीच राजशाही के तानाशाही के खिलाफ लड़ते हुए अपना शरीर त्याग देते हैं और उसी दिन से श्रीदेव अमर शहीद श्रीदेव सुमन कहलाते हैं। जनाक्रोश के भय से सुमन जी की लाश को रातों रात भागीरथी एवं भिलंगना नदी के संगम पर फेंक दिया जाता है।
मातृभूमि ते को नमन सो त्यारा मी खाणू छो। हे मातृभूमि ते को नमन सो त्यारा मी खाणू छो। जुल्म और अत्याचार मिटोणू जुल्म और अत्याचार मिटाणु मुंड म कफन धर जाणू छो। हाँ मुंड म कफन धर जाणू छो।
इसका पता उसी जेल में रह रहे उनके बड़े भाई परशुराम तक को नहीं चलता। सुमन जी की मृत्यु के बाद जनरल मिनिस्टर मौलीचंद शर्मा जी ने रोते हुए कहा कि एक मिनिस्टर होते हुए मैं एक आंदोलनकारी युवक को ना बचा सका, जिसके लिए मैं जिंदगी भर पछताता रहूंगा। मैं अपना मंत्री पद त्याग रहा हूं। और साथ ही साथ आंसू भरकर कहा कि जैसे द्रौपदी के आंसुओं ने कौरवों का अंत किया था, वैसे ही विधवा विनय लक्ष्मी के आंसू टिहरी के अत्याचारों का अंत अवश्य करेंगे। एक दिन मां ने सुमन जी से कहा, बेटा तुम मेरे से रुपए ले जाते हो, कब कमाकर मुझे लौटाओगे? तब सुमन जी ने कहा था, मां तुम्हें तो दो बड़े बेटे कमा कर देंगे, मैं तो छोटा हूं, मुझे उनके लिए छोड़ दो जिनका कोई बेटा नहीं। यह शब्द उनकी मां के कानों में तब तक गूंजते रहे जब तक वह जिंदा रहीं। उस काल में उत्तरकाशी के रवाई क्षेत्र में तिलाड़ी नामक स्थान पर यमुना के किनारे तत्कालीन दीवान राय बहादुर चक्रधर जुयाल ने निहत्थी जनता पर गोली चलवाने का आदेश देते हुए प्रजाजनों को मरवा डाला और बहुत से गांव जला दिए, जिसमें पशुओं तक की हानि हुई। राज्य में करों के नाम पर भूमि कर, यहाँ तक कि नए कुर्ते पायजामे और दूसरे सिले वस्त्रों पर चार चार आने टैक्स देने पड़ते थे, जो पौन टोटी नामक कर के नाम से प्रसिद्ध हुआ। गंगा जल को धार्मिक पंडितों द्वारा समस्त देश में ले जाने पर भी कर लगा दिया गया। राज्य के समस्त जंगलों पर ग्रामीणों द्वारा प्रयोग किए जाने वाले लकड़ी, घास और अन्य वन संपदा पर कर लगने से वहां की जनता पर अत्याचार के खिलाफ श्री देव सुमन जी का संघर्ष आज भी याद किया जाता है। अपने अंतिम समय में सुमन जी 30 दिसंबर 1943 से 25 जुलाई 1944 तक 209 दिन कारावास में रहे, जिसमें से 3 मई 1944 से 25 जुलाई 1944 तक चौरासी दिन की भूख हड़ताल शामिल है। आजाद हिंद फौज के सैनिक टिहरी आंदोलन के समर्थन में 1946 में गढ़वाल आए। उन्हीं के प्रयासों से 25 जुलाई 1946 को पहली बार सुमन दिवस मनाया गया। जिस प्रजामंडल के लिए सुमन जी हमेशा आवाज उठाते रहे और अपने प्राण त्याग दिए, उनकी मृत्यु के बाद प्रजामंडल को वैधानिक संगठन घोषित किया गया और उन्नीस को प्रजामंडल का पहला अधिवेशन टिहरी में हुआ।
धन्य है वह माता पिता जिन्होंने ऐसे बेटे को जन्म दिया। धन्य है वो भाई बहन जिन्हें ऐसा भाई मिला। धन्य है वह पत्नी जिन्हें ऐसा पति मिला। तुम्हें हमारा कोटि कोटि नमन, हमारे प्यारे अमर शहीद श्री देव सुमन।
मातृभूमि ते को नमन सो त्यारा मी खाणू छो। हे मातृभूमि ते को नमन सो त्यारा मी खाणू छो। जुल्म और अत्याचार मिटाणू, जुल्म और अत्याचार मिटाणू, मुंड म कफन धर जाणू छो। हाँ मुंड म कफन धर जाणू छो। मातृभूमि तेरी जय हो, हे मातृभूमि तेरी जय हो, मातृभूमि तेरी जय हो, हे मातृभूमि तेरी जय हो।
uttarakhand life का मुख्य उद्देश्य है उत्तराखंड की बोली भाषा, संस्कृति, पर्यटन, धार्मिक स्थलों, तीज त्योहारों एवं महान हस्तियों का प्रचार प्रसार करना। अतः आपसे अनुरोध है, आप भी हमारे इस उद्देश्य में अपनी भागीदारी निभाएं। दोस्तों, हमारा जो भी प्रोजेक्ट आपको अच्छा लगे उसे लाइक, शेयर, कमेंट अवश्य करें और आगामी प्रोजेक्टों को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।